Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे खास tips and tricks जो आपको बहुत सारी परेशानियों से छुटकारा दिलाएंगे और उम्मीद करती हूँ ये tips and tricks आपको बेहद पसंद आएंगे।
देखिए, बरसात का मौसम चल रहा है और बरसात के मौसम में घर में बहुत ज़्यादा मक्खी मच्छर हो जाते हैं, कीड़े मकोड़े कॉकरोच हो जाते हैं, तो इनसे आसानी से आप छुटकारा पा सकते हैं इस टिप के द्वारा। आपको एक बर्तन में लेना है आधा लीटर करीब पानी और इसमें आप डाल देंगे एक नींबू का रस। अब आपको इस पानी में डाल देनी है डेढ़ चम्मच चाय की पत्ती। हाँ जी हाँ, आपने सही सुना, आपको इसमें चाय की पत्ती डालनी है। अब आप इस बर्तन को गैस के ऊपर रखेंगे, एक बार बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम आप मीडियम हाई रखेंगे और इसमें अच्छा सा उबाल आने देंगे। अभी हम इसमें कुछ चीज़ और ऐड करेंगे जिससे ये एक बहुत ही बढ़िया सा स्प्रे आपका तैयार हो जाएगा, जिससे आप आपके घर में जो भी मक्खी मच्छर है, कॉकरोच हैं, कीड़े मकोड़े हैं, उनसे आसानी से छुटकारा पा लेंगे। अब आप इसमें 10 से 15 डाल दें लौंग, और लौंग डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स कर दीजिए और अब आप इसमें उबाल आने दीजिए। तो यहाँ पर देखिए, अब ये जो पानी है इसमें बहुत ही बढ़िया सा उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद 2-3 मिनट तक इसे और अच्छे से धीमे धीमे आंच पर पका लीजिए।
इस तरह जब आप इसे धीमी धीमी आंच पर 4-5 मिनट के लिए और उबाल लेंगे ना, तो इस पानी में जो हमने लौंग वगैरह डाली हैं उन सब की प्रॉपर्टीज़ बहुत अच्छे से आ जाएंगी। अब बस अब आप फ्लेम ऑफ कर दें और इस पानी को पूरी तरह ठंडा करें। इस पानी को ठंडा करने के बाद आप किसी स्प्रे बॉटल में इसे भर लीजिए। उसके बाद आप इसे अपने घर में स्प्रे कीजिए। घर में जो भी पेड़ पौधे लगे हैं उनके ऊपर भी इस पानी को स्प्रे कर दीजिए। इससे क्या होगा, आपके घर में बिल्कुल भी मक्खी मच्छर नहीं आएंगे। आप इसे अपने किचन में भी स्प्रे कीजिए ताकि इसे किचन में बिल्कुल कॉकरोच ना आए। इस तरह आप इस पानी को डेली घर में 4-5 दिन तक स्प्रे कीजिए। इससे क्या होगा, घर में जो भी मक्खी मच्छर हैं बिल्कुल भाग जाएंगे। किचन में रात को स्प्रे कीजिए ताकि इसे कॉकरोच वगैरह बिल्कुल भाग जाएं। अगर आपके बच्चे पार्क वगैरह में खेलने जाते हैं और वहाँ पर उन्हें बहुत ज़्यादा मच्छर काटते हैं तो आप क्या करें, ये पानी जगह-जगह बच्चों के कपड़ों पर ऐसे लगा दें। ऐसा करने से मक्खी मच्छर बिल्कुल भी आपके बच्चों के पास नहीं आएंगे और उन्हें नहीं काटेंगे। इस टिप में मैं आपको बताऊंगी कि आप बिना किसी झंझट के बहुत ही आसानी से नींबू वाली हरी मिर्च बनाकर कैसे तैयार करें, जिन्हें आप कई महीनों तक खा सकते हैं। और ये हरी मिर्च इतनी टेस्टी लगती हैं कि जब आप इनसे रोटी खाएंगे ना तो 2 की जगह 4 रोटी खा जाएंगे। तो इन्हें बनाने के लिए देखिए मैंने थोड़ी सी हरी मिर्च ली है और थोड़े से लिए हैं नींबू। आपको हरी मिर्च को अच्छे से धो लेना है, उसके बाद हरी मिर्च का डंठल हटा देना है और बीच में से ऐसे हरी मिर्च में चीरा लगाना है। देखिए इस तरीके से इसे कट करना है, मतलब पूरा कट नहीं करना है, पीछे से जुड़ा रहने दे, बस आगे आगे की तरफ लंबाई में ऐसे चीरा लगाएं। तो सभी हरी मिर्च को आप इसी तरीके से तैयार कर लेंगे।
अब ये मैंने सभी हरी मिर्च इसी तरीके से कट करके तैयार कर ली हैं। अब आपको लेने हैं नींबू और नींबू का आपको रस निकालना है।
ये जो नींबू है ना, दिखने में हरे ज़रूर हैं, लेकिन इनमें काफ़ी सारा रस है। मैंने इन्हें पेड़ पर से तोड़ा है। मेरे घर बहुत बड़ा पेड़ है एक नींबू का, जिस पर काफ़ी सारे नींबू आते हैं। तो बस उसी से मैंने इन्हें तोड़ा है और काफ़ी रसीले हैं ये। अब आपको सभी नींबू को कट कर लेना है और कट करने के बाद आप इनका रस निकाल लेंगे। तो मशीन से या हाथों से जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे इनका रस निकाल लें। नींबू का रस निकालने के बाद ये जो छिलके बचेंगे मैं इन्हें बिल्कुल नहीं फेंकूंगी। अगर आप जानना चाहते हैं कि नींबू के छिलकों का क्या इस्तेमाल किया जाता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, वो टिप भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैंने सभी नींबू का रस निकाल लिया है, काफ़ी सारा रस निकला है। अब आपको क्या करना है, जो आप मिर्च तैयार कर रहे हैं उनके लिए मसाला बनाना है। तो एक मिक्सी का जार लिया है, इसमें एक चम्मच अजवाइन डाल दी है। इसमें हम डाल देंगे यहाँ डेढ़ चम्मच साबुत धनिया। अगर साबुत धनिया ना हो तो धनिया पाउडर भी लिया जा सकता है। तो ये इसमें डाल दिया है। अब यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच ज़ीरा, साबुत ज़ीरा लिया है मैंने ये। और इसमें यहाँ पर जा रही है सौंफ, एक चम्मच साबुत सौंफ मैंने ली है। और अब आपको जार का ढक्कन बंद करके इन मसालों को थोड़ा दरदरा सा पीस कर तैयार कर लेना है। बहुत बारीक ना करें, थोड़ा सा दरदरा रखें। तो यहाँ पर देखिए हमने मसाले पीस लिए हैं, हल्के दरदरे से हैं ये मसाले। अब आपको ये जो मसाले हैं इन्हें एक बाउल में निकाल लेना है। अभी इसमें कुछ मसाले और ऐड करेंगे। यहाँ पर डाल देंगे आधा चम्मच साधारण नमक, एक चौथाई चम्मच काला नमक। दोनों नमक आपको इसमें डालने हैं। एक चौथाई चम्मच इसमें डाल दें हल्दी पाउडर। बस सभी चीज़ों को आपको अच्छे से कर देना है मिक्स। तो मिर्च के लिए मसाला बनके हो चुका है तैयार। अब आपको क्या करना है, जो आपने मिर्च कट करके रखी है वो लेनी है और इनके अंदर आपको ये जो मसाला है ये इस तरीके से भरना है। तो मिर्च के अंदर ऐसे मसाला भर देंगे। बिना तेल, बिना किसी झंझट के हम बहुत ही आसानी से ये खट्टा खट्टा हरी मिर्च का अचार बनाकर तैयार कर रहे हैं। तो यहाँ पर सभी हरी मिर्च को हम इसी तरीके से मसाले से भर देंगे। तो भाई मैंने तो ये सारी हरी मिर्च को मसाला भर के तैयार कर लिया है। अगर आप इतना भी झंझट नहीं करना चाहते तो आप क्या कीजिए, बस मिर्च को दो भागों में लंबाई में कट कर लीजिए और उसके अंदर मसाला मत भरिए। बिना मसाला भरे भी ये मिर्च तैयार हो जाएंगी। कैसे, वो मैं आपको आगे बताऊंगी। देखिए यहाँ पर मैंने एक कांच का साफ जार लिया है और इसके अंदर जो हमने मसाला भर के मिर्च रखी है वो मैंने डाल दी हैं। अगर आपने मिर्च को काट के लिया है, मसाला नहीं भरा है, तो आप वो डाल देना इसके अंदर। अब देखिए मिर्च को भरने के बाद मेरे पास डेढ़ चम्मच मसाला बच गया था तो वो मैंने इसी के अंदर डाल दिया।
अगर आपने मिर्च को भर के तैयार नहीं किया तो सारा मसाला इसी समय आपको इस जार के अंदर डाल देना है और ऊपर से आप इसके अंदर डाल दें नींबू का रस। तो जो नींबू का रस निकाला था वो पूरा डाल दिया और चार नींबू का रस और डाला है मैंने इसके अंदर। नींबू का रस इतना होना चाहिए हरी मिर्च इसमें डूब जाए। अब आप दूसरे दिन से ही ये अचार खा सकते हैं। जब ये हरी मिर्च ख़त्म हो जाए तो दोबारा से आपको हरी मिर्च लेकर बस कट करके इसी नींबू के रस और इसी मसाले में डाल देनी है। दोबारा से मसाला और नींबू का रस डालने की ज़रूरत नहीं होगी, बस थोड़ा सा नमक डाल दीजिएगा। इस तरह इसी नींबू के रस में आप कई बार हरी मिर्च बनाकर तैयार कर सकते हैं। Tips and tricks पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें।